देखिए <clears throat> Ohm's law के बारे में हम बात कर रहे थे, जो कि बात हो चुकी थी। क्या था ओम्स लॉ? कि अगर किसी कंडक्टर की फिजिकल स्टेट चेंज न करें, फिजिकल बोले तो टेम्परेचर, तो उसमें जितना पोटेंशियल अप्लाई करेंगे और पोटेंशियल और करंट के प्रोपोर्शनेट होगा। जितना ज़्यादा पोटेंशियल अप्लाई करोगे उतनी ज़्यादा करंट फ्लो होगी। या दूसरा इसका स्टेटमेंट था कि वी अपान आई जो होगा, वी और आई का रेशियो हमेशा <coughs> कांस्टेंट रहे, तो और कांस्टेंट का नाम क्या है? रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर, उस कंडक्टर का रेजिस्टेंस रहेगा, यानी कि वी अपान आई कांस्टेंट रहेगा। शर्त क्या है कि टेम्परेचर उसका चेंज ना हो। और जब हमने वी अपान आई की वैल्यू निकाली थी तो याद है वैल्यू क्या निकली थी, आर की वैल्यू क्या निकली थी, N M L upon N E square A tau. जो आर निकला था वो क्या निकला था, M L upon N E square A tau. और इसको हमने दिखाया था कि कैसे ये आर टाइम टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। भाई आप साफ साफ देख रहे थे कि R M mass of electron है, एल लेंथ ऑफ कंडक्टर है, एन नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ई चार्ज ऑन इलेक्ट्रॉन है, ए एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है। तो ये कोई चीज़ टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करते। बचा कौन? टाउ। और टाउ के लिए क्या फॉर्मूला बताया गया था कि टाउ बोले तो time, time is equal to distance upon velocity. Distance कौन सी ली जाएगी यहाँ पर? Mean free path. Velocity कौन सी ली जाएगी? RMS speed. और आपने गैसेस लॉ में पढ़ा है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में, कि जो वी आर एम एस होता है वो प्रोपोर्शनेट होता है under root of the absolute temperature. यानी अगर टेम्परेचर चेंज होगा तो V R M S change होगा, V R M S change होगा तो टाउ चेंज होगा। अब चूंकि ओम साहब ने कहा कि टेम्परेचर शुड रिमेन कांस्टेंट, तो टेम्परेचर कांस्टेंट बोले तो टाउ कांस्टेंट, टाउ कांस्टेंट बोले तो आर कांस्टेंट। तो ये आपका यहाँ तक बात हो गई थी, है। इसके बाद बात शुरू करते हैं। ज़रा ध्यान से समझिएगा, ये फॉर्मूला are का याद रखिएगा क्या चीज़ है, M L upon N E square A tau को याद रखिएगा, इसको अभी यूज़ हम करेंगे। जैसे हमने दो कंडक्टर लिए, हमने दोनों के रेजिस्टेंस मेजर किए, हमने कहा एक का रेजिस्टेंस ज़्यादा है और एक का रेजिस्टेंस कम है। तो आप कहेंगे अच्छा ज़्यादा है तो उसका लेंथ भी तो ज़्यादा है, या कम है तो उसका एरिया भी तो कम है। तो यानी कि इस, इस प्रकार से हम दो कंडक्टर के रेजिस्टेंसेस को कंपेयर नहीं कर सकते। चलिए आ जाओ, दो कंडक्टर के रेजिस्टेंसेस को कंपेयर नहीं कर सकते, तो कोई दिक्कत है क्या?
कंपेयर नहीं किया जा सकता ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, दोनों को कंपेयर करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमने दो कं-, दो कंडक्टर लिए, दोनों की लेंथ वन मीटर कर दी। दो कंडक्टर की लेंथ क्या कर दी हमने, वन मीटर, और उसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन कितना कर दिया, वन मीटर स्क्वायर। ठीक है, अब दोनों के आर मेजर किए हमने, अब तो कंपेयर कर सकते हो, क्योंकि आर इज इक्वल टू क्या होता है, M L upon N E square A tau. आपने एल क्या मान लिया है, वन मीटर, ए क्या मान लिया है, वन मीटर स्क्वायर। तो आर यहाँ पर कितना हो जाएगा, M upon N E square tau. क्या इसमें कोई चीज़ इस कंडक्टर से रिलेटेड है, इसकी लेंथ और एरिया से? नहीं, इसके अंदर के मटेरियल से है कि अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, अंदर कितने, ये बंद कर दो, अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं, उन इलेक्ट्रॉन का मास कितना है, उसका टाउ क्या है, उसका एन क्या है, उसका ई क्या है। ठीक है, यानी ये उस कंडक्टर की करेक्टरिस्टिक है। क्या है ये, उसकी इंटरनल करेक्टरिस्टिक है। हाँ बताएं
एक ही इलेक्ट्रॉन वाला है, nine point one into ten to
क्या बोला।
ये जो एम है इसको एक ही इलेक्ट्रॉन का मास है।
तो भैया एन लिखा है ना उसमें, है एन क्या है, चार्ज, किस कौन से चार्ज के लिए, N is a number of electrons, तो ए, एक ही तो लिखोगे ना, तो एक ही तो लिखोगे ना। अब क्या सब पूरा मास तौल लोगे तो एन की क्या जरूरत है। अगर आप टोटल चार्ज लिख दोगे, अगर आप टोटल चार्ज लिख दो इतने किलो कूलाम, इतने किलोग्राम, तो फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन की क्या जरूरत है। नहीं समझे भाई। मान लिया आप पूरे क्लास में जितने लड़के हैं उनका आपने वजन कर दिया एक हज़ार किलो, तो आपको नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की क्या जरूरत है। अगर आप नंबर ऑफ स्टूडेंट लिख रहे हो तो फिर weight of one student, height of one student लिखोगे ना। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि हम इस आर का जो नाम लिखेंगे ना, इसी को कहेंगे <coughs> स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। क्या लिखेंगे, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। अभी लिखिएगा नहीं, इसको लिखा नहीं गया है। मतलब अगर हम किसी भी कंडक्टर के लंबाई वन मीटर ले लें और उस कंडक्टर के area of cross section one metre square ले लें, तो उस कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है उसको कहा जाता है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। और वो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस उस कंडक्टर के मटेरियल की प्रॉपर्टी हो जाती है। भाई नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन किस पर डिपेंड करता है कि वो मटेरियल किस चीज़ का है। लोहे का एटॉमिक नंबर कुछ और होगा, कॉपर का कुछ और होगा, नहीं होगा। अगर आप लोहे का ले लीजिए तो लोहे के एक मोल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही रहेंगे ना। अगर आपने लोहे का एक मीटर के ल-, का लंबा रॉड ले लिया है तो उसकी अपनी एक डेंसिटी फिक्स होती है, उसकी डेंसिटी फिक्स, सब कुछ फिक्स होता है, यानी एन हर उसका चेंज होता रहेगा। तो हेडिंग डालिए स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस।
<coughs> पहले तो उसकी डेफिनेशन तो अलग की बात है। अगर आपसे कोई जनरल पूछे कि रेजिस्टेंस और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस में अंतर क्या है, तो आपको याद होगा हीट और स्पेसिफिक हीट आप वर्ड यूज़ किए थे। अब आप सब लोग पूछ सोच रहे होंगे पूछ न लें हमसे। आपने एक हीट वर्ड यूज़ किया था, एक स्पेसिफिक हीट यूज़ किया था। पूछे रहने दे, अरे कलर रहा दो। स्पेसिफिक हीट भाई, भाई होता क्या है ना कि जैसे मान लें किसी बॉडी को टेम्परेचर देना है, ठीक है, तो उसमें कहा था कि जी, आप किसी बॉडी को क्या टेम्परेचर वन डिग्री बढ़ाने के लिए जितना आप हीट देते हैं वो उसकी थर्मल कैपेसिटी होती है, ठीक है, उसकी थर्मल कैपेसिटी होती है या हीट कैपेसिटी होती है, हीट कैपेसिटी या थर्मल कैपेसिटी। थर्मल नहीं कहते हैं क्या? थर्मल, थर्मल नहीं कहते हैं उसको, नहीं कहने से थर्मल ही कहते हैं उसको। हीट उसका एक नाम है, लेकिन मेन उसका वर्ड जहाँ से यूज़ हुआ है वो थर्मल से यूज़ हुआ, ठीक है, तो उसकी थर्मल कैपेसिटी कहलाती है, ठीक है। अब दो आदमी अलग अलग भेज दिए गए, एक इनके घर में एक इनके घर में, और कहा गया इन दोनों को आप लोगों को एक डिग्री सेंटीग्रेड इनका टेम्परेचर बढ़ाना है, मतलब इतना खाना खिलाना है इनका टेम्परेचर एक डिग्री बढ़ जाए, पेट भर जाए। मान ले, मैं मान लेता हूँ कि एक डिग्री बढ़ने का मतलब पेट भरना। अब एक लोग तो अपना थोड़ा बहुत दो तीन रोटी खिलाए और आराम से भर गया पेट, और दूसरा जुटा है देते रहेगा, अभी कल तो खत्म ही नहीं कर रहा, पूरा किचन का खाली कर गया, क्योंकि उसका मास ज़्यादा था उनके यहाँ। तो यानी कि आप तो ये कंपेयर नहीं हो पाएगा ना फिर। तो उन्होंने कहा यूनिट मास ले लो भाई, दोनों के यहाँ एक एक किलोग्राम मास भेजो, तो वन के जी मास का टेम्परेचर वन डिग्री बढ़ाने के लिए जो हमने हीट दी उसको स्पेसिफिक हीट कहा। अब उसमें भी गड़बड़ हो गया, उसमें भी एग्जैक्ट कंपेरिजन नहीं हो पा रहा था। क्यों? क्योंकि उसमें नंबर ऑफ मोल्स अलग अलग होते हैं सब में। तो हमने मोलर स्पेसिफिक हीट बता दी, वन मोल ले लिया। अब वन मोल में तो आप जानते हैं आवोगाद्रो नंबर के बराबर एटम्स होते हैं, ठीक है, तो कंपेरिजन आसानी से हो जाएगा ना। तो यहाँ पर अगर दो कंडक्टर के रेजिस्टेंस को कंपेयर करें तो प्रॉब्लम भी आती है ना कि किसी की लेंथ ज़्यादा, किसी की लेंथ कम, किसी की एरिया ज़्यादा, किसी की एरिया कम, किसी की डेंसिटी ज़्यादा, किसी की डेंसिटी कम। तो हमने दोनों के वन मीटर लेंथ ले लिए दोनों के, और दोनों का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। तो यानी कि अगर किसी कंडक्टर की वन मीटर लेंथ ले लें और उसका area of cross section one metre square ले लें, तो जो उसका रेजिस्टेंस होगा उसको हम कहेंगे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। ये फिजिकल डेफिनेशन है, लेकिन मैथमेटिकल डेफिनेशन लिखिएगा, the ratio of the intensity of electric field, the ratio of the intensity of electric field E, the ratio of the intensity of electric field E at any point within the conductor, <coughs> at any point within the conductor to the current density, to the current density at that point, to the current density at that point is called specific resistance, specific resistance और इलेक्ट्रिकल Resistivity, और इलेक्ट्रिकल Resistivity, यानी इसको हम इलेक्ट्रिकल Resistivity या केवल Resistivity कहते हैं, इलेक्ट्रिकल Resistivity या केवल Resistivity कहेंगे ऑफ द कंडक्टर। यानी किसी भी चालक के किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता और उसी बिंदु पर धारा घनत्व के अनुपात को हम विशिष्ट प्रतिरोध कहते हैं। And given by rho is equal to E by G. It is the characteristic property of the material of the conductor. नीचे लिख दो, इट इज द, ये फॉर्मूला लिखने के बाद लिखिएगा, it is the characteristic property of the material of the conductor. It is the characteristic property of the material of the conductor. यानी ये कंडक्टर के मटेरियल पे डिपेंड करती है। ठीक है, अब देखिए, आप जानते हैं as E is equal to क्या होता है, वी अपान एल, यही होता है ना। And J is equal to क्या होता है, I upon A. So rho is equal to क्या हो जाएगा, ई की जगह क्या लिखेंगे, वी अपान एल और into I upon A. V upon I अलग कर दो, इंटू ए अपान एल अलग कर दो। इसको देखा है आपने कहीं, वी अपान आई को क्या होता है, आर होता है। तो रो इज इक्वल टू हो जाएगा R into A by L. तो ये स्पेसिफिक रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर में एक रिलेशन है। ठीक है। अच्छा, अगर हम आपसे कहें कि किसी कंडक्टर का एरिया हम बढ़ा देते हैं, बताइए रो पे क्या फ़र्क पड़ेगा? अगर मैं ए बढ़ा दूं तो रो पे क्या फ़र्क पड़ेगा? यानी तब से हम बेकार चिल्ला रहे थे। मैं कह रहा हूं कि ये characteristic property of the material है, ये उसके मटेरियल पे डिपेंड करता है, रो पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपको अच्छा मूर्ख बना रहे हो, अब मैथमेटिक्स के हिसाब से आप ए बढ़ाओगे तो रो बढ़ेगा नहीं? जी नहीं। तो फिर ए बढ़ने से मतलब क्या होगा, आर चेंज हो जाएगा। अगर हम ए बढ़ाएंगे या एल बढ़ाएंगे घटाएंगे तो आर चेंज हो जाएगा, रो पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि रो उसकी मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है। अगर लोहा है तो लोहे का आप चाहे एक मीटर रॉड लीजिए चाहे दस मीटर रॉड लीजिए, क्योंकि रो एक मीटर रॉड का होता है ना। ठीक है, तो अच्छा, अगर मैं इसकी यूनिट की बात करूं, तो आर की यूनिट क्या होती है? ओम होती है। एरिया की यूनिट क्या होती है? मीटर स्क्वायर होती है। और अपान एल की यूनिट क्या होती है? मीटर होती है। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? ओम मीटर। इसकी यूनिट हो गई। डायमेंशन आप निकाल लेंगे, डायमेंशन हम नहीं निकाल रहे हैं इसकी, ठीक है। अच्छा, जरा एक नोटिंग करके समझ लीजिएगा, हो गया ना। देखिए अभी हमने बताया, एक नोट करके लिख लीजिएगा। यहाँ से आर की वैल्यू क्या निकलेगी? रो ए बाई एल, उल्टा, सॉरी उल्टा बोल गए, एल बाई ए। अगर मैं यहाँ से आर निकालूं तो क्या होगा? रो एल बाई ए। चूंकि जो रो होता है वो किसी भी कंडक्टर के मटेरियल की प्रॉपर्टी होती है, तो अगर आपने वायर कॉपर का लिया है तो सिंपल सी बात है कॉपर का रो कांस्टेंट होगा, ठीक है। अब आप कहेंगे साहब हम कॉपर का दस मीटर तार ले लें तो, अरे भाई रो तो एक मीटर का होता है, दस मीटर लो चाहे पचास मीटर लो, जब रो की बात करेंगे तो उसके एक मीटर की लेंथ की हम बात कर लेंगे, ठीक है। तो रो कांस्टेंट है तो R proportionate L by A हो गया। तो इससे सिद्ध हो गया कि resistance is proportional to the length of conductor and resistance is proportional to the one upon A. हम proportional to the one upon A बोल दें या inversely proportional to the area of cross section of the conductor. भाई पूरी बात तो सुना करो। जैसे किसी लड़के से कैट मीन्स, कहीं कैट मीन्स कुत्ता, तो खड़े हो जाओ, नहीं होता है। बोले पूरी बात नहीं सुनी, हम तो नहीं होता है बोला था। <laughs> अब बोलने हैं
दोनों एक साथ बोल दें। स्कूल वाले सर बोलते हैं, जैसे बोलना है R is inversely proportional to one upon A.
क्या? नहीं नहीं, ये थोड़े कहेंगे। अगर inversely proportional to one upon A कहेंगे, अरे सुनिए, अगर आप inversely proportional to one upon A कहेंगे, जैसे आपको कहीं नहीं जाना है, हमने कहा आपको कानपुर नहीं जाना है, आप कहेंगे नहीं, तो एक्चुअली में आप मेरी बात को नहीं बोल रहे हैं ना।
तो वो ए हो जाएगा।
नहीं, देखा है जाए हिंदी में, अगर प्योर हिंदी की बात करें, मतलब हम जो कह रहे हैं उसको आप नहीं बोल रहे हैं ना, तो नहीं जाना है फिर नहीं कहा मतलब क्या हुआ? लेकिन अब वो एक सेंस लगा दिया जाता है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में वन अपान ए थोड़ी बोला जाएगा। अरे होता है, चलिए ठीक है, अब हर चीज़ वो मानेंगे तो भी मास्टर स्टूडेंट में अंतर क्या है? कुछ चीज़ें तो एक होना चाहिए ना। जैसे मैं एक सीतापुर में था, एक कुछ को पढ़ाई का माहौल ठीक नहीं था वहाँ, तो एक स्टूडेंट को हम एक परिचित थे, कहीं पढ़ा दीजिए, तो हमने देखा कि सब पूरा फैक्टर गलत है, आंसर सही है। हमने कहा जब रास्ते में सब कुछ गलत है तो आंसर कैसे आ जाता है? बोले सर क्या करते हैं, पहले क्वेश्चन नोट करते हैं, गांव कोई लड़का होगा, फिर आंसर नोट कर लेते हैं, फिर बीच में कैलकुलेशन करते हो, इसमें ये तोड़ा, इसमें ये तोड़ा, उसमें वो तोड़ा, उसमें ये तोड़ा, और आंसर आ जाता है। ये बात सही है, जब पहले ये, ये बॉक्स में लिख लिया आंसर, तो ऐसा नहीं होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। अच्छा, इसमें आप न्यूमेरिकल लगा सकते हैं।
यानी आप R one upon R two is equal to L one upon L two ले सकते हैं। अगर आप लेंथ की बात केवल करें और एरिया चेंज नहीं करें, मैं न्यूमेरिकल के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। या आप अगर लेंथ चेंज नहीं करते हैं, केवल वायर को मोटा और पतला लेते हैं, तो R one upon R two is equal to A two upon A one आप लिख सकते हैं। ठीक है, दोनों को मिला दो तो एक फार्मूला बन जाएगा। एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, नोट, नोट कितने नोट होंगे, नोट नंबर दो, अगर आप न्यूमेरिकल लगा रहे हैं और उन्होंने कहा दो तार हैं, दो तार की अलग अलग लेंथ है, अलग अलग एरिया है, तब तो इस फार्मूले से आप कंपेयर करेंगे। दो तार सेम मटेरियल की, रो को तभी आप यहाँ से गायब कर सकते हैं जब आप मटेरियल सेम ले रहे हो ना। अगर अलग अलग मटेरियल होगा तो उसका रो चेंज हो जाएगा। अब देखिए जैसे एक ही तार है, उन्होंने कहा तार को खींच के दो गुना कर दिया, तो ये ध्यान रखिए तार को खींच के अगर दो गुना कर देंगे तो तार पतला हो जाएगा। ठीक है, जैसे किसी से आप मिलिए बहुत दिनों बाद, कहीं लड़का बड़ा दुबला गया है, लागत लंबाई छोड़े छे, कभी सुना है अपने ऐसा? जैसे आप बहुत दिन बाद किसी से मिले, ठीक है, बुआ है कोई भी मिला मुलाकात करे तो वो मम्मी यही पूछेगी बड़ा दुबला गया है, लगता लंबाई छोड़े से, छोड़े जैसे लागत जेब में पड़ी रहा है। तो लंबाई छोड़ने से दुबला होने का मतलब क्या होता है? साइंस है। मतलब ये हमारे वो लोग कहते थे जिन्होंने फिजिक्स नहीं पढ़ी थी। तो इसका मतलब ये जो लेबोरेटरी में जाके ये एक्सपेरिमेंट किए थे, हम लोग गांव में जानते थे पहले। ये जो आइंस्टीन ई बराबर एम सी स्क्वायर यूज़ किए हैं, ये लेबोरेटरी और ये किए अपना दिमाग लगा करके, दिमाग से पंचर भी हो गए थे, बताते ब्रेन से कुछ गड़बड़ हो गए थे। और यहाँ हमारी दादी वगैरह जो बिल्कुल पढ़ी लिखी उनको मालूम था, कोई बहुत काम करता था, मान लिया घर में बहुत काम करा, दुबला पतला है, तो दादी कहती थी बेचारा देखो बहुत दुबरा गा, इतना काम करते है। दुबरा का काम से क्या मतलब है? दुबरा का मतलब मास चेंज हुआ और काम मतलब वर्क, यानी एनर्जी मास में रिलेशन है, ई बराबर एम सी स्क्वायर। अच्छा ऐसा कहते नहीं कहते बताइए? तो इसका मतलब उनको भले ही फार्मूला नहीं मालूम था, उनको कॉन्सेप्ट मालूम था कि यानी ये मास और एनर्जी में रिलेशन है। और यहाँ ब्रिटेन वाले हो, यहाँ वाले हो, इंग्लैंड वाले, बाद में जा करके वो साइंस हमारे ऋषियों ने यहाँ बैठ के बता दिया, यहाँ से सूर्य की दूरी इतने लाख किलोमीटर है, नाप लो। वहाँ लैब बना करके सैटेलाइट वेटेलाइट में दे धागा, सुई धागा लेके तब नापे। अब जो भी बताया वो, अब बताया सैटर्न ग्रह पे ओम ध्वनि की आवाज़ होती है, बहुत पहले बता दिया था। तो कुल मिलाकर के ये जो चीज़ें हैं, ये रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस की बातें हमको पहले से मालूम थी कि लेंथ बढ़ेगी तो एरिया कम हो जाएगी। तो यानी कि न्यूमेरिकल में अगर आ जाए कि मतलब इनिशियल लेंथ किसी भी कंडक्टर की एल है और उन्होंने कहा फाइनल लेंथ टू एल हो गई, तो एरिया वो कहें ना कहें, एरिया अपने आप आधी हो जाएगी। यानी अगर, अगर मान लिया एरिया इनिशियल आप ए मान लेंगे तो फाइनली एरिया कितना हो जाएगा, कैसे?
देखो ध्यान से, आपने दो कंडक्टर लिए, सॉरी एक कंडक्टर लिया है, तो आप कंडक्टर की लंबाई बढ़ा दो, चौड़ाई बढ़ा दो, जो भी कर दो, वॉल्यूम थोड़े चेंज कर दोगे, ठीक है। तो यानी इनिशियल वॉल्यूम और फाइनल वॉल्यूम सेम होगा। और वॉल्यूम का फार्मूला क्या होता है? एरिया बेस इंटू हाइट, आधार का क्षेत्रफल इंटू लंबाई, में थोड़ी हिंदी बोल दें तो। पहले माना एरिया ए वन थी, लेंथ एल वन था, बाद में एरिया ए टू हो गई, लेंथ एल टू हो गया। अब अगर ए वन आपने ए रखा है और एल वन एल रखा है, ए टू आपको मालूम नहीं और इसको टू एल मान लिया है, तो ए टू की वैल्यू क्या निकलेगी? ए बाई टू निकल आई। तो ये न्यूमेरिकल में क्वेश्चन यूज होगा, लेकिन कब? जब आपने उस तार को खींच के डबल किया है। अगर आप काट देते हो, उसको आधा कर देते हो, तो एरिया में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, मोड़ दिया जैसे आपने, तब तो एरिया बढ़ ही जाएगा, ठीक। तो इस कॉन्सेप्ट को न्यूमेरिकल में इस्तेमाल हम करेंगे, ध्यान से करिएगा इसको। अब जैसे स्पेसिफिक रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस का उल्टा कंडक्टेंस होता है, तो स्पेसिफिक रेजिस्टेंस का उल्टा स्पेसिफिक कंडक्टेंस होता है। तो आप लिखिए स्पेसिफिक कंडक्टेंस, अगला कॉन्सेप्ट है, नोट कर लिया ना इसको। ये तो न्यूमेरिकल के लिए, या ये कहानी आप तब लिखेंगे जब आपसे न्यूमेरिकल पूछा जाएगा, जबरदस्ती नहीं करेंगे, ठीक है। स्पेसिफिक कंडक्टेंस, ये खड़बड़ ना करिए, उसमें डिस्टर्ब ना करिए। The reciprocal of specific resistance is known as specific conductance. The reciprocal of specific resistance is known as specific conductance. विशिष्ट प्रतिरोध के व्युत्क्रम को विशिष्ट चालकता कहते हैं। The reciprocal of specific resistance is known as specific conductance, is known as specific conductance, given by sigma is equal to 1 by rho. अब अभी आपने पढ़ा है कि as rho is equal to क्या होता है, हम आर की बात यहाँ नहीं करेंगे, अब बात कंडक्टेंस कर रहे हो, घुसेड़े दे रहे हो आर को, रेजिस्टेंस, तो काय को आर की बात करें। रो की वैल्यू हमने क्या बताया है, E by J, so sigma is equal to क्या हो जाएगा, जे बाई ई। तो ये सिग्मा, सिग्मा का फार्मूला हो गया।
और इसको जब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो J is equal to आएगा सिग्मा इंटू ई। जरा ध्यान से समझिएगा, इसको वेक्टर फॉर्म में ऐसे लिख दी, लिख सकते हैं, जिधर इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करोगे उधर ही करंट फ्लो होती है। सही कह रहा हूं मैं? जिधर इलेक्ट्रिक फील्ड होता है उधर ही पॉजिटिव चार्ज जाता है, और जिधर पॉजिटिव चार्ज जाता है उधर ही, अरे पॉजिटिव माने धनी, और जिधर धनी जाएंगी धारा उधर ही बहेगी। दादा दादा, अरे किसी का कोई कार्यक्रम हो, कोई बड़ा आदमी आया हो परिवार का बड़ा आदमी, तो जो देखो वो पहले फूफा ढूंढेगा दादा को, दादा आगे हो, आप एक वेट ही रहा है। और मामा बेचारे अगर अब ऐसे हैं तो ठीक आ गए हो, हाँ ठीक है, कब जाइयो, <laughs> तो पहले पूछ लिए। तो यानी कि जे और ई की डायरेक्शन क्या है, सेम है ना। अच्छा, इसी को कहते हैं ओम्स लाइन वेक्टर फॉर्म, बहुत पूछा जाता है ओम्स लाइन वेक्टर फॉर्म। जिधर पॉजिटिव इलेक्ट्रिक फील्ड उधर ही करंट, ठीक है। तो ये आपका हो गया स्पेसिफिक कंडक्टेंस या Conductivity भी कहते हैं। वो Resistivity होती है, ये Conductivity होती है, Conductivity होती है सिग्मा। ये अक्सर आता है कि ओम्स लाइन वेक्टर फॉर्म लिखिए, ठीक है। तो ये होता है वेक्टर फॉर्म, वो नहीं होता है। अच्छा, अब बात करेंगे carbon resistance and colour code, carbon resistor and colour code.
Deleted है।
हम्म,
सर ये डिलीटेड है।
अरे लिखो यार, तुम डिलीटेड की बात कर रहे हो, डिलीटेड है ये, डिलीटेड किस साल के लिए है? यहाँ कोई डिलीटेड कुछ नहीं होगा, यहाँ सब कुछ पढ़ना है। एग्जाम टाइम में आप डिलीट कर दीजिएगा उसको, ठीक है। जब किसी कंपटीशन में आएगा तब डिलीटेड में वहाँ लेटेड हो जाएंगे, डिलेटेड <laughs> कहना आ ही नहीं रहा ये वाला, पढ़ा ही नहीं हमने। ये डिलीटेड केवल एग्जाम टाइम होगा, एग्जाम टाइम मत पढ़िएगा। लिखो carbon resistor and colour code. देखिए, जब हम किसी, अ, सिस्टम में रेजिस्टेंस लगाते हैं तो उसकी कुछ वैल्यू होती है। क्या लिखा? Carbon resistance and colour code. Colour code, code ने, अरे कलर कोट थोड़े पहनेगा, कलर कोट कहाँ से हो रहा है? कलर के यहाँ कोटिंग होती है ना, एक कोट दो कोट, वो कोट यहाँ नहीं हो रहा, कलर कोड। देखिए ध्यान से, होता क्या है, आपको रेजिस्टेंस चाहिए किसी सिस्टम में लगाने के लिए, रेजिस्टेंस चाहिए, तो रेजिस्टेंस कार्बन के बनाए जाते हैं। उसका कारण है कार्बन का एक रेजिस्टेंस टेम्परेचर साथ जल्दी जल्दी चेंज नहीं होता। दूसरी बात अवेलेबल, अवेलेबिलिटी भी है। अब मान लिया रजिस्टर कितने बड़े बड़े होते हैं, जितनी बड़ी अम्मा की नाक की कील होती है इतना बड़ा रजिस्टर, और रेजिस्टेंस उसका है दस हज़ार ओम। लिखोगे कहाँ?
भाई एक रजिस्टर है छोटा सा, उसकी वैल्यू है दस हज़ार ओम, दस हज़ार ओम। अब दस हज़ार ओम कहाँ लिखोगे, उसके ऊपर लिखना पड़ेगा ना, आपको ऐसे पकड़ा दे उसको पढ़ोगे कंपनी का नाम लिखा हुआ है, तो दस हज़ार ओम कैसे लिखे हम? तो हमको कलर की कोडिंग कर देते हैं और कलर से पहचान जाते हैं इसकी वैल्यू क्या होती है। भाई कलर तो आप लगा सकते हो ना, देखा होगा इतनी बड़ी नथनी वो होती है नाकी के, उसमें बहुत कलर होते हैं, ऐसे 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 सात आठ कलर लगे होते हैं, स्टाइल भी मारती है नथनी और कलर भी हो जाता है। तो हमने क्या किया है,
पीली नीली लाल काली।
अब वो पीली नीली लाल काली भूरी गुलाबी अलग की बात है, ठीक है <laughs> जो भी है। तो कुल मिलाकर के हमने कलर कोड बनाने की कोशिश की। उसके लिए एक फुल फॉर्म बना लीजिएगा, बी, इसमें B B Roy of Great Britain visited, visited Gateway of India, Gateway of, Gateway of India. ये फुल फॉर्म याद करने का तरीका होता है। या एक दूसरा नाम है B B Roy, great boy very good wife, वो बनाया उन्होंने, हैव गुड लग उसमें वो हो गया, हमने ये बना दिया B B Roy of Great Britain visited Gateway of India. इसको थोड़ा सा ऐसे लिखें ज़्यादा ठीक रहेगा, ऐसे थोड़ा सा इसके सामने वैल्यू लिखनी पड़ेगी ना, तो राय साहब को थोड़ा सा ऐसे खड़ा कर दें, B B Roy of Great Britain, of Great Britain visited, visited Gateway of India, Gateway of India. देखो इसी तरीके से याद करना पड़ेगा, जरा समझने की कोशिश करिएगा। ये तो इनका एब्रिविएशन है, शॉर्टकट है, इसमें इसका कलर की हम बात करेंगे और इसमें नंबरिंग की बात करेंगे, यहाँ नंबर लिखेंगे। देखो यहाँ बी है तीन, तो याद रखिए सबसे पहले कलुआ, सबसे बड़े किसको सम्मान देंगे? कलुआ को। नहीं, आप अब दिक्कत जब कलुआ को तो क्लास में हर लड़का दूसरे को देखता है। हमने कहा भाई तुम भी कलुआ है, दूसरे का देख रहा है, कम ज़्यादा होगा ना। आप कुछ लोग हम ही को देखते रहते हैं अपने लिए कह रहा है। तो पहला कलर कौन सा होता है? ब्लैक, ठीक है। फिर भुरवा, भूरा थोड़ा सा कम काला होता है उसको भूरा कहते हैं। तो दूसरा बी क्या हो जाएगा? ब्राउन, ठीक है। एक और बी है वो ब्लू हो गया। जहाँ पहले वर्ड ज़्यादा है उनका, उनकी हम कलर की बात कर रहे हैं। दूसरी बात, और कोई दो, दो वर्ड आए हैं। अच्छा, आर बी, आर से रेड, ओ से ऑरेंज, वाई से येलो, जी से ग्रीन। ये जी दो बार आया है, एक ग्रीन होगा एक ग्रे होगा, पहले ग्रीन होगा। ये वी से वॉयलेट, जी से ग्रे और वे से डब्ल्यू से वाइट। वो वे ऑफ इंडिया एक है, वाई से इंडिगो ना लिख देना। ये कलर होते हैं, ठीक है। अब बताइए कोई बहुत छोटा सा भी पार्टिकल है तो तीन कलर उसमें शो किए जा सकते हैं, एक दो कलर आप शो कर सकते हैं उसको, ठीक है। तो देखिए इसकी जो नंबरिंग होती है zero one two three four five six, ये सेवन एट नाइन, ये नंबरिंग उसमें नहीं लिखी होती है। वो जो कार्बन का रजिस्टर होगा छोटा सा, वही मम्मी की नाक की कील के बराबर, उसमें केवल एक कलर्स होंगे, ठीक है। कलर को आप पहचान जाएंगे। अब देखो इसको करते कैसे हैं, ज़रा सावधान। इसके बाद एक और कलर इसमें आता है, जैसे ये carbon resistor है, ज़रा समझिएगा। आप कहेंगे मम्मी की कील इतनी बड़ी है का, अब इतनी बड़ी बनाएंगे उतनी बड़ी तो हम उसमें थोड़ी बना सकते, बनाना तो बड़ा ही बड़ा ही पड़ेगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, नहीं बड़ा भी मुंह हो सकता है वो लोगों को। अब इसमें क्या होता है, कलर कैसे लिखा जाता है, सावधान। इसमें तीन पट्टियां यहाँ बनी होती हैं, एक पट्टी, दो पट्टी और तीन पट्टियां ऐसे बनी होती हैं, ठीक है। ये तीन पट्टियों का अलग अलग कलर होता है, ठीक है। पहले समझ लीजिए, मान लिया पहली पट्टी का कलर है रेड, दूसरी का है ब्लू और तीसरी का है ग्रीन, ठीक है। एक और पट्टी होती है टॉलरेंस की, तो अगली होती है टॉलरेंस। टॉलरेंस की स्पेलिंग क्या होती है? T O L E R A N C. अरे वाह सही लिखा। नहीं आती है इंग्लिश, अब हम लोग इंग्लिश के टीचर थोड़ी हैं। अब इंग्लिश में ऐसे ऐसे नाम कहें, साइंटिफिक नाम मार्का दाखलांद, कहाँ से याद करें? अरे ए पी ओ पी जैसा नाम रखो तो। टॉलरेंस क्या होती है? टॉलरेंस का मतलब होता है एरर। क्या होता है? एरर। भाई जैसे आपने कहा कि कोई वैल्यू फिफ्टी है, हो सकता है फोर्टी नाइन हो, हो सकता है फिफ्टी वन हो, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है। जैसे गाड़ी अपना एवरेज बताती है कि भाई गाड़ी का एवरेज लिख करके आता है कि इस, इस बाइक का इस एवरेज सत्तर है, तो क्या सत्तर देती है? हाँ, कुछ वकील लोग जो कोर्ट का चक्कर किया करते हैं, वो पता चला जाके मुकदमा ठोक दिया जा करके उपभोक्ता फोरम में कि गाड़ी सत्तर का एवरेज नहीं दे रही है, कोर्ट भी कम नहीं, गाड़ी को मंगाया, चेक किया, देखा पैंसठ दे रही है, देन कंपनी चेंज करो इसको। वो एक स्पेसिफिक कंडीशन होती है ना। तो अगर हम इसको कहें कि इसका रेजिस्टेंस पाँच हज़ार ओम है तो एग्जैक्ट पाँच हज़ार थोड़ी होगा। तो टॉलरेंस में क्या होता है, इसमें भी तीन कलर होते हैं। अगर गोल्ड कलर है, सिल्वर कलर है और नो कलर है, कोई कलर इसमें नहीं है, तो गोल्ड कलर में टॉलरेंस फाइव परसेंट होता है, फाइव परसेंट। अगर सिल्वर कलर है तो टेन परसेंट और नो कलर है तो ट्वेंटी परसेंट। टॉलरेंस का मतलब समझिएगा, अगर हमने जो कलरिंग की है उसके हिसाब से हंड्रेड ओम रेजिस्टेंस आ रहा है, अभी हम बता रहे हैं, अगर मैंने जो कलरिंग की है उसके हिसाब से हंड्रेड ओम रेजिस्टेंस आ रहा है और आगे गोल्ड कलर है, तो यानी कि हंड्रेड ओम जो रेजिस्टेंस हम दे रहे हैं उसमें फाइव परसेंट का टॉलरेंस है। फाइव परसेंट मतलब यानी हंड्रेड का फाइव परसेंट फाइव हुआ, तो या तो हंड्रेड प्लस फाइव उसकी वैल्यू होगी या हंड्रेड माइनस फाइव, नहीं नाइन्टी फाइव से लेकर के वन हंड्रेड फाइव तक होगी। अगर उसमें सिल्वर कलर लगाया है तो टेन परसेंट का टॉलरेंस होगा, यानी नाइन्टी से लेकर के हंड्रेड प्लस टेन की वैल्यू होती है। ठीक है, जैसे ये जो स्टेबलाइजर यहाँ थोड़ी है, जैसे स्टेबलाइजर वगैरह लगाते हैं ना, ये ये बहुत मूर्ख बनाते हैं। इनका भी, इनकी वैल्यू होती है कि कितने, इतने वोल्ट से इतने वोल्ट बढ़ा देगा। ठीक है, अब आप ले गए स्टेबलाइजर और 90 वोल्ट आपके यहाँ आता, 70 वोल्ट आता, तुम चाहते हो 220 वोल्ट आ जाए, काम ही नहीं करता। <coughs> वो बताते ही नहीं है, उनको बताना चाहिए ना कि इतने वोल्ट बढ़ा देगा, कहाँ से कहाँ उसकी टॉलरेंस होती है उसकी, खैर उससे मतलब नहीं है। अगर नो कलर है तो ट्वेंटी परसेंट। अब जरा समझिएगा <coughs> इसमें कलर क्या आ रहे हैं, रेड, ब्लैक और नहीं ये ब्लू है, कोई भी कलर ले लो, ये ब्लू कलर ले लिया और ये ग्रीन है। जरा समझिएगा, अगर ऐसी कलर, कलर कोडिंग है तो उसका रेजिस्टेंस कितना होगा। सावधान, पहली जो स्ट्रिप होती है, पहली, पहली जो कलर होती है, इसका पहला लेटर कौन सा है, रेड का। रेड के सामने कौन सा लेटर है, टू, यानी इसका रेजिस्टेंस कितना होगा, टू। दूसरा कलर क्या है, ब्लू, ब्लू के आगे क्या है, छः, तो ट्वेंटी सिक्स, कितना रेजिस्टेंस होगा, ट्वेंटी सिक्स। तीसरा कलर क्या है, ग्रीन, ग्रीन के आगे क्या है, five into ten to power five. मतलब पहला कलर पहला सिग्निफिकेंट फिगर होता है, दूसरा कलर दूसरा सिग्निफिकेंट फिगर होता है, तीसरा कलर टेन टू फाइव फाइव होता है। ठीक है, जैसे मान लिया वो ब्लैक कलर होता तो टेन पावर जीरो हो जाता। ठीक है, और अगर ये वाला कलर मान लेते हैं ये गोल्ड है, तो मतलब plus five percent, plus minus five percent, तो ये रेजिस्टेंस उस carbon RESISTOR का होगा जो आपको दिया गया है। समझ में आई बात? तो ऐसे तीन स्ट्रिप होती हैं शुरुआत में, और थोड़ा हट के एक और स्ट्रिप होती है। ये तीन स्ट्रिप, पहला स्ट्रिप, पहला कलर क्या है, पहला सिग्निफिकेंट फिगर, दूसरी स्ट्रिप दूसरा फिगर, तीसरा टेन पावर फाइव और चौथी स्ट्रिप टॉलरेंस बताती है प्लस माइनस फाइव। तो ये होता है कलर कोड। अब ये हटाया उन्होंने सिलेबस से। हटाने वाले भी सिलेबस में क्या बताएं, कई चीज़ें हटा दी, बीच में वो न्यूमेरिकल घुसेड़ दिया उसमें, न्यूमेरिकल में यूज़ हो रहा है उसका, बीच से हटा दिया। तो ये सब पढ़िए पूरा, <coughs> एग्जाम टाइम मत पढ़िएगा, वो एक अलग बात है, लेकिन अभी आप सब पढ़िए पूरा। क्या बताए, कोई दिक्कत? हाँ, ला, लास्ट वाली वो गोली लग रहा है, गोल्ड है वो, हमने है गोल्ड कलर, गोल्ड कलर है, गोल्ड की नहीं है। जैसे मोबाइल में जो एक सिस्टम लगता है, कुछ अंदर होता है, मेमोरी होती है, है वो कुछ भी आ सकता है। क्या होता है डेसिमल, डेसिमल में कहाँ दिख रहा तुमको? टेन टू पावर जीरो से लेकर टेन पावर नाइन तक वैल्यू है, हैं? जोड़ दो ना, अगर इसके ऊपर रेजिस्टेंस बनाना है तो क-, तो उसका यूज ही क्या करना है? रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है? करंट को ऑब्स्ट्रक्शन करना, मत करंट फ्लो कराओ। जब रेजिस्टेंस ही क्रिएट करना है, भाई किसी को खाना दे रहे हो रेजिस्टेंस, वो खाना खा रहा है, लात मार रहे हो, रोटी से छीन ले रहे हो, तो कहता है खाने मत दो। जब रेजिस्टेंस ही क्रिएट करना है, करंट फ्लो ही नहीं करानी है, तो काहे के लिए रेजिस्टेंस? ये तो कहीं पर करंट को कम ज़्यादा करना होता है। देखो ये सब रेजिस्टेंस जो बनाए जाते हैं ना, ये हमारे फ़ायदे के लिए हैं। हम रेजिस्टेंस बीच में लगा देते हैं और करंट फ्लो कराते हैं। बस करंट उस एरिया से जब गुजरती है तो उसमें कोलिजन होते हैं बहुत सारे। कोलिजन होने की वजह से वहाँ हीट क्रिएट होती है, बाद में टक्कर होता है ना, और हीट क्रिएट होती है तो उस हीट का इस्तेमाल हम करते हैं, चाहे माइक्रोवेव में हम करें, चाहे हम प्रेस में करें, चाहे हम गीज़र में करें, हम उसका इस्तेमाल करते हैं। जैसे पिक्चरों में नहीं होता है एक हीरो जो घर से भाग जाता है, फिर विलन देखता है उसका तेवर, बोले ये तो तेवर वाला आदमी है, तो मेरे साथ आओ, अपने साथ मिला लेता है, फिर अपने लिए यूज़ करता है उसको, रेजिस्टेंस उसका क्रिएट करता है, रेजिस्टेंस ना होता ना उसका हीट उसमें उसका यूज़ करता है, उसको मारा उसको मारा, बाद में पता चला कि वो अपने भाई को मारने लगता है, फिर वो पहचान जाता है, अलग की बात है, बाद में हीरो बन जाता है। तो वही यहाँ पर भी होता है। और तुम अगर इससे ऊपर का रेजिस्टेंस बनाना ही चाहते हो तो बेहतर है आप करंट ही मत फ्लो कराओ, क्या ज़रूरत है करंट फ्लो कराने की।
गोल्ड की जगह कोई और सिल्वर कोट कर दे
हमने क्या कहा, गोल्ड करते हो तो फाइव परसेंट, सिल्वर करते हो तो टेन परसेंट, एक मिनट नहीं करते हो तो ट्वेंटी परसेंट, बस तीन उसमें होते हैं, ठीक है।
और कोई कोट नहीं कर।
अब फिलहाल जो बनाया गया उसकी हम बात कर रहे हैं, ट्वेंटी परसेंट तक टॉलरेंस हो गया। अब आप रेजिस्टेंस दे रहे हो, बोले इसमें टॉलरेंस हंड्रेड परसेंट का है, भाई हम दे तो रहे हैं ये एक किलो, लेकिन भैया ये इसमें टॉलरेंस सेवेंटी परसेंट का है, यानी एक किलो आपका तीस ग्राम भी निकल सकता है और एक किलो सात सौ ग्राम भी निकल सकता है। तो यार कौन, कौन सा टॉलरेंस, इतना टॉलरेंस है, ठीक है। भाई हम पढ़ा रहे हैं सिलेबस का पूरा, लेकिन टॉलरेंस है नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी परसेंट कोर्स हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो ये तो अजीब बात है, ठीक है। जैसे।